नमस्कार, स्वागत है आपका The India Top में। मैं हूं आपके साथ विशाल यादव। राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष श्री लालू प्रसाद यादव 10 से 15 दिनों में बिहार आ जाएंगे, ये बातें नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने आज गोपालगंज निकलने से पहले ही पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा है। आपको बता दें कि 3 से 4 साल हो गया है वो जेल में थे चारा घोटाले के मामले में। अब लेकिन जो राजनीतिक गलियारा है बिहार की वो गर्माती नज़र आ रही है। लगातार बयान सामने आ रहे हैं राजद के नेताओं के कि जल्दी ही लालू प्रसाद यादव बिहार की राजनीति में पूर्ण रूप से सक्रिय नजर आएंगे, बिहार के जनता के बीच नजर आएंगे। आपको बता दें इन 3-4 सालों में बिहार की राजनीति कई बार करवट बदली है, कई बार अपने रंग को बदला है, लेकिन लालू प्रसाद यादव के नहीं रहने से कई बार राजद को खाम भुगतना भी पड़ा है कि लालू प्रसाद यादव नहीं हैं। तो इन सब तमाम चीज़ों को बात करेंगे हम, आज जानेंगे कि लालू प्रसाद यादव जब बिहार आएंगे तो कैसा रहेगा राजद का राजनीति, बिहार की राजनीति और जनता कितना उत्साहित है। हमारे साथ बात करने के लिए राजद के प्रवक्ता सारिका पासवान जी हैं। सारिका पासवान जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये बताइए कि लालू प्रसाद यादव राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, मुखिया हैं, सुप्रीमो हैं, इन दिनों बीमार हैं, जेल से निकले हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि जल्द ही 10 से 15 दिन के अंदर बिहार आ जाएंगे। ये बातें नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने खुद कही है। किस तरह देखते हैं इसको, कितना उत्साहित हैं?
देखिए, जब स्थापना स्थापना दिवस की जो कार्यक्रम हमारे पार्टी दफ्तर में हो रही थी और उस टाइम में लालू प्रसाद यादव जी वर्चुअली लोगों से जुड़े थे, गांव-गांव तक लोग अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए उनको सुना था, उन्होंने उनके संबोधन को सुना था और तभी उन्होंने कहा था कि मैं बहुत जल्द आप लोगों के बीच में आऊँगा। क्योंकि बिहार की जनता जान रही है कि वो अभी अस्वस्थ हैं, तो उनका स्वस्थ होना और स्वस्थ पूर्णतः हो जाए उसके बाद आने की ही कामना, मिलने की इच्छा तो सारे लोगों की है। चूँकि गरीबों के मसीहा कहे जाने वाले लालू प्रसाद यादव, जन जन के नेता कहे जाने वाले लालू प्रसाद यादव, आप समझ सकते हैं कि उनसे मिलने की एक मामूली कार्यकर्ता को कितना उत्साहित और कितना इंतजार है। ये आप जाकर के पूछिए एक मामूली कार्यकर्ता से, तो वो बताएगा कि वो उनका भगवान मानते हैं और वो चाहते हैं कि एक बार उनसे मिले। तो सब लोगों को इंतज़ार है बेशक, और हम हम सब की भी कामना है कि वो स्वस्थ होके पूर्णतः जल्दी से वो आए बिहार में, और लगता है कि ये संभावना बहुत जल्द बनने वाली है और बिहार की धरती पे वो बहुत जल्द आने वाले हैं।
सारिका जी, ये बताइए कि 3-4 साल का एक लंबा वक्त है, लालू प्रसाद यादव जेल में थे, इस बीच में राजद को अपने नेताओं की, खास करके लालू प्रसाद यादव की कितनी कमी खली है, क्या कुछ नुकसान देखने को मिला है राजद में? इस दौरान बहुत सारे घटनाएं हुई, राजनीतिक घटना की बात करें या बिहार में आ, और भी जो कि स्वास्थ्य के मामले में जो घटनाएं हुई, कितनी खली आ, कमी खली है
देखिए, हम सब जानते हैं कि पिछले दो साल से पूरा देश जो है कोरोना को झेल रहा है और इस बीच में ही विधानसभा चुनाव भी हुआ। पहली बार ऐसा हुआ कि लालू प्रसाद यादव जी के एब्सेंस में ये चुनाव लड़ी गई, जबकि हम सब ये भी जानते हैं कि किस तरीके से कॉन्स्पिरेसी के द्वारा उनको बाहर नहीं निकलने दिया गया। हालांकि उस टाइम बिल बहुत ये संभावना थी उनकी कि वो बाहर निकल पाते, लेकिन सरकार जो है अभी वो चाह नहीं रही थी कि इस टाइम में लालू प्रसाद यादव जी बाहर निकले और उन्होंने वो घेराबंदी करी, जो टेक्निकल इश्यूज़ हैं वो दिखा करके उन्होंने किसी भी कारण से वो निकल नहीं पाए थे उस टाइम से। लेकिन ये चुनाव लड़ी भी गई उनके बिना, वो चूँकि उपस्थित नहीं हो पाए थे, लेकिन हमारे नेता माननीय तेजस्वी यादव जी ने अपने आप को प्रूव किया और वो संदेश और वो विचारधारा की पार्टी जो राष्ट्रीय जनता दल है, जिसमें कि सारे लोगों का समर्थन, इतना अपार प्यार और इतना समर्थन मिला कि हम इस तादाद में जीत करके आए हैं। अगर आप वोटों के प्रतिशत भी देखें तो बार बार हम कह रहे हैं कि महज बारह हज़ार वोटों की अंतर रहा है और वो वो भी कई ऐसे प्रत्याशी हमारे रहे हैं जो बहुत कम मतों से हारे गए हैं या हराए गए हैं, क्योंकि कई जगह हमने देखा कि तीन बजे काउंटिंग खत्म हो गई है, लोगों को जीत घोषित भी कर दिया गया है, बावजूद इसके आठ और नौ बजे रात में उनको कहा गया कि रिकाउंटिंग हुई और आप हार गए। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हुई हैं जो मुझे लगता है कि अगर वो लालू प्रसाद यादव जी यहाँ हो होते तो शायद इन चीज़ों को निपटने हम में हमें बहुत मदद मिलती, जो प्रशासन और सत्ताधारी लोगों ने दुरुपयोग किया अपने सत्ता का रह करके।
लालू प्रसाद यादव जब बिहार आएंगे तो किस तरह से तैयारियां चल रही है उनके राबड़ी आवास की बात करें या फिर हम राष्ट्रीय जनता दल का जो पटना का ऑफिस है, क्या कुछ तैयारियां चल रही है, अपने तमाम दर्शकों को हम चाहेंगे कि वो लोग भी जानें।
देखिए, पहली प्रायोरिटी है हमारी कि वो पूर्णतः, चूँकि सब जानते हैं वो अस्वस्थ हैं, तो उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए वो तमाम चीज़ों की देखी जा रही है। उनके रहने का अच्छा प्रॉपर बंद बंदोबस्त होनी चाहिए, उनके हेल्थ रिगार्डिंग जो है डॉक्टर्स, इक्विपमेंट्स एंड एवरीथिंग जो होता है एक बीमार व्यक्ति के साथ जो ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, वो तमाम चीज़ों का नेता प्रतिपक्ष ने अरेंजमेंट करवाया है और वो उस हिसाब से तैयारियाँ चल रही हैं और वो जब पूर्ण मुकम्मल हो जाएगा तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं वो ज़रूर आप लोगों को देखने को मिलेंगे।
बिहार की राजनीति में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अभी यंग ब्लड हैं और ख़ास करके बात करें मुख्यमंत्री बिहार के तेजस्वी यादव, अब एक नीतीश कुमार एक पड़ाव पे उम्र ढल रहा है उनका, तो कहीं ना कहीं दोनों के बीच में जो उम्र का डिफरेंस है जिसके कारण ही साथ नहीं आ रहे हैं, तो यही कारण तो वजह तो नहीं है, क्योंकि एक यंग ब्लड जो कि जवान है अभी और एक नीतीश कुमार की बात करें जो कि छः सात बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उनका अच्छा अनुभव रहा है, क्या यही वजह हो सकता है कि दोनों के सत्ता में आने का तालमेल नहीं बैठ रहा हो?
देखिए, क्या कहा जाता है कि अनुभव जो होता है लंबा उम्र हो जाने के बाद अनुभव की जो कहते हैं भंडार वो बहुत बढ़ जाती है और उसके बाद इंसान का व्यवहार भी होना चाहिए उस मुताबिक। लेकिन हमने देखा है कि इस दौरान, इस चुनाव के दौरान जो अनुभवी लोगों ने हमेशा ही अपनी मर्यादा से नीचे गिर करके उन्होंने अपने, चाहे उनकी बातें रही हो, चाहे उनका व्यवहार रहा हो, तो अब अगर हम यहाँ एक यंग और एक ओल्ड एज की बात करें तो आपको देखने को मिला होगा कि एक वो यंग यूथ आइकन जो उम्र में उनकी बहुत उनसे छोटे हैं, बावजूद इसके उन्होंने हमेशा अपनी गंभीरता और वैसे मुद्दों के लिए बात किया, उन्होंने जनता के बीच में जा कर के रखा उन्होंने जो असल में जनता से जुड़े हुए मुद्दे थे। तो आप अनुभव की अगर बात करें तो यहाँ अनुभव आपको आपको स्वतः देखने को मिल जाएगा कि जो नया खून, नया यूथ जो कहते हैं वो सजग है और वो जागरूक है कि हाँ एजेंडा क्या होना चाहिए चुनाव का। हर बारी आप जात, धर्म और फालतू एजेंडे को लेकर के चुनाव में उतरते हैं और लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आज की जो यूथ है वो जान रही है कि हमारी ज़रूरत क्या है और वो समझ रही है, और यही कारण है कि राष्ट्रीय जनता दल जो है वो नंबर वन की पार्टी बन के उभरी।
सारिका जी, ये बताइए कि लालू प्रसाद यादव जब बिहार आएंगे, जनता से जुड़ेंगे, तो बिहार का जो राजनीतिक समीकरण होगा क्या बदलेगा? क्या नीतीश कुमार कुछ बयान देंगे? क्योंकि जब से लालू प्रसाद यादव बाहर जेल में है, अब बिहार से बाहर थे, आ, नेता प्रतिपक्ष और फिर नीतीश कुमार से मुलाकातें कम हुई, बातें कम हुई। हालांकि इन दिनों भी देखने को मिल रहा है कि दोनों जाति जनगणना को लेकर के एक हैं। क्या लगता है क्या बदलेगा बिहार की राजनीति, बिहार के समीकरण की, जिस तरह से आप लोग लगातार नीतीश कुमार पर संघी होने का आरोप लगाते रहे हैं कि बीजेपी सत्ता चला रही है, बीजेपी के नेता ही चला रहे हैं, संघ के द्वारा सरकार चला रही चल रही है, और नीतीश कुमार को जो तिरालीस सीटें आई हैं, कम सीटें हैं, और बड़े भाई की भूमिका में इस बार बीजेपी है। क्या इन सब आरोप पर लालू प्रसाद यादव रहेंगे, आएंगे तो क्या कुछ बदलेगा, क्या कुछ खास रहेगा?
<clears throat> देखिए, कयासों पे हम बात नहीं करना चाहेंगे, लेकिन जब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी पे जो संघी होने का आरोप लगा है, आप देखिए अगर उन्होंने जातीय जनगणना पे बात कब की, जब हमारे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जी ने पत्र लिखा प्रधानमंत्री जी को कि मिलने का समय दिया जाए मुख्यमंत्री को, तो ये दोहरा व्यवहार जो है नीतीश कुमार जी हमेशा करते आए हैं। आप उन्हीं लोगों से मांग रहे हैं जो आपके साथ आपके गठबंधन में, ये कैसा आप धर्म निभा रहे हैं भाई? अगर आप खुल करके अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी मानो कि मुख्यमंत्री को है ही नहीं है, तो ये दिखावा करते हैं नीतीश कुमार जी और कुछ नहीं है। और पूर्णतः वो आरएसएस के चंगुल में फंसे हुए हैं। और बड़े भाई छोटे भाई की भूमिका छोड़ दीजिए, आज जेडीयू का जो है ना अस्तित्व तक प्रश्न चिन्ह लग गया है कि वो बचेगा भी नहीं बचेगा, क्योंकि जिस तरीके से हम देख रहे हैं गठबंधन का पूरा का पूरा लाभ जो है बीजेपी ले गई और जेडीयू जो है वो तीसरे नंबर की पार्टी बन के रह गई है। तो आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि जेडीयू के लिए बहुत बड़ा संकट आने वाला है, शायद वो नेस्तानाबूद हो जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बात करने के लिए। हमारे साथ बात करने के लिए सारिका पासवान जी मौजूद थी, जो कि राजद की प्रवक्ता हैं, प्रखर प्रवक्ता। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि लालू प्रसाद बिहार जब आएंगे तो बहुत कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। जिस तरह से लगातार नीतीश कुमार पर राजद के द्वारा संघी होने का आरोप लगाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि जब लालू प्रसाद यादव बिहार आएंगे तो बिहार की राजनीति में बदलाव देखने को मिलेगा। जिस तरह से सामाजिक न्याय के प्रणेता कहे जाते हैं लालू प्रसाद यादव, तीन चार साल से बिहार से बाहर हैं। अब क्या कुछ तैयारियां चल रही है इसको लेकर के हमने भी आपको बताया, बात किया। अब आगे आने वाले दिनों में देखना होगा लालू प्रसाद यादव बिहार कब आते हैं, क्या कुछ बेहद रहेगा बिहार की राजनीति में, क्या कुछ राजनीतिक रूप से सक्रियता बढ़ेगी। देखते रहें The India Top. मैं हूं आपके साथ विशाल यादव। धन्यवाद।